Jaisa_bhav_vaisi_hi_safalta। महान रसायन शास्त्री Acharya Nagarjuna को एक ऐसे नवयुवक की तलाश थी जो उनकी प्रयोगशाला में उनके साथ मिलकर रसायन तैयार कर सके। उन्होंने विज्ञप्ति निकाली। दो नवयुवक उनसे मिलने आए। प्रथम नवयुवक को रसायन बनाकर लाने को कहा, फिर दूसरा युवक आया, उसे भी यही आदेश दिया। प्रथम नवयुवक 2 दिन बाद रसायन लेकर आ गया। नागार्जुन ने पूछा, तुम्हें इस काम में कोई कष्ट तो नहीं हुआ? युवक ने कहा, मान्यवर, बहुत कष्ट उठाना पड़ा। पिता को उदर का कष्ट था, मां ज्वर से पीड़ित थी, छोटा भाई पैर पीड़ा से परेशान था कि गांव में आग लग गई, पर मैंने किसी पर भी कोई ध्यान नहीं दिया। एक निष्ठ रसायन बनाने में तल्लीन रहा। नागार्जुन ने ध्यान से सुना, कुछ भी नहीं कहा। युवक सोच रहा था, मेरा चुनाव तो निश्चित ही है, क्योंकि अभी तक दूसरा युवक लौटा ही नहीं था। इसी बीच दूसरा युवक उदास लौटा। नागार्जुन ने पूछा, क्यों, क्या बात है, रसायन कहाँ है? दूसरे नवयुवक ने कहा, मुझे 2 दिन का समय चाहिए, मैं रसायन बना ही न सका, क्योंकि जैसे ही बनाने जा रहा था कि एक बूढ़ा रोगी दिखाई पड़ा जो बीमारी से कराह रहा था। मैं उसको अपने घर ले गया और सेवा करने लगा। अब वह ठीक हो गया तो मुझे ध्यान आया कि मैंने रसायन तो बनाया ही नहीं, इसीलिए क्षमा याचना के लिए चला आया। कृपया 2 दिन का समय दीजिए। नागार्जुन मुस्कुराए और कहा, कल से तुम काम पर आ जाना। पहला युवक सोच ही नहीं पा रहा था कि उसे क्यों नहीं चुना गया। नागार्जुन ने पहले युवक से कहा, तुम जाओ, तुम्हारे लिए मेरे पास स्थान नहीं है, क्योंकि तुम काम तो कर सकते हो, लेकिन यह नहीं जान सकते कि काम के पीछे उद्देश्य क्या है। वस्तुतः रसायन का काम रोग निवारण है, जिसमें रोगी के प्रति संवेदना नहीं, उसका रसायन कारगर नहीं हो सकता। पहला युवक निराश लौट गया।